दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे Morepen Lab लिमिटेड। आप देखेंगे यह कंपनी लगातार गिरता चला जा रहा है। अगर इस कंपनी के पिछले कई महीनों के डिटेल को आप देखेंगे तो इसमें आपको गिरावट ही देखने को मिला है। तो फिर ऐसे में क्या इस कंपनी में बाइंग अपॉर्चुनिटी हमें ढूंढनी है, या फिर जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं उन्हें भी अपना माल बेच के निकल जाना चाहिए? सब कुछ एनालाइज करके हम आपको इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल बताएंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस ना करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल को। सबसे पहले अगर इस कंपनी के आज के क्लोजिंग की बात करें तो तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट के साथ यह कंपनी आज क्लोज हुआ है। अगर इस कंपनी के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन की बात करें तो यह कंपनी अपने दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज के पास में आकर रुका पड़ा है। अगर यहां से यह कंपनी फिसल कर नीचे जाता है तो इस कंपनी में काफ़ी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि काफ़ी बड़ा ब्रेकडाउन भी आपको देखने को मिलेगा। साथ के साथ इस कंपनी का जो दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज है वो है इकतीस रुपये पच्चीस पैसे का और यह कंपनी क्लोज हुआ है इकतीस रुपये नब्बे पैसे पे। तो यहाँ से इस कंपनी में काफ़ी बड़ी अगर गिरावट आती है तो जब उसके बाद यह कंपनी संभलेगा तो फिर इस कंपनी को बाई करके चल सकते हैं। अगर इस कंपनी के सपोर्ट लेवल की बात करें डाउन साइड में तो बाईस से पच्चीस रुपए के बीच में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन बनता है इस कंपनी का। अगर यह कंपनी आपको बाईस से पच्चीस रुपए के बीच में मिले तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी को बाई करके चल सकते हैं, क्योंकि जिस sector से यह कंपनी बिलोंग करता है उस sector में ग्रोथ काफ़ी है, वह sector काफ़ी स्टेबल हो चुका है, तो बिल्कुल इस कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए बाई किया जा सकता है। हालांकि पैनी शेयर है, छोटा शेयर है, तो इसमें आपको वॉलेटिलिटी या फिर आपको रिस्क काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसीलिए अगर आप इस कंपनी को बाई कर रहे हैं तो सबसे पहले अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर लें, अपने रिस्क को एनालाइज कर लें, उसके बाद ही इस कंपनी को बाई करें। अगर इस कंपनी में आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं और शॉर्ट टर्म के लिए आपने बाई कर रखा है तो बिल्कुल अट्ठाईस रुपए के पास में आपको अपना स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और इस कंपनी को आगे के लिए कंटिन्यू करना चाहिए। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए बाई कर रखा है तो होल्ड करके चलें, पैनिक न करें। नीचे प्राइस पे आप चाहें तो एवरेज भी करके चल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.